Hello and welcome to TV ka PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma केस में falaq naaz और भाई sheezan khan का बहुत बड़ा झूठ आखिरकार पकड़ा गया है। जी हाँ, एक तरफ जहाँ falaq naaz और sheezan khan इस बात को कह रहे थे कि वो किसी और लड़की को डेट नहीं कर रहा था, उसने किसी भी तरीके से तुनिशा को धोखा नहीं दिया और ब्रेकअप म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हुआ था और इस बेसिस पर हुआ था कि वो दोनों इस वक्त अपने करियर पर ध्यान देंगे और प्यार जैसी चीज़ों पर बाद में फोकस करेंगे। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि जैसे ही sheezan khan का मोबाइल जब्त किया गया, उसके बाद से ही Secret girlfriend का पता भी पुलिस को चल गया था। ऐसे में कुछ हफ्तों पहले वालिव पुलिस स्टेशन में इंडस्ट्री की एक एक्ट्रेस भी पहुंची थी, जिन्होंने अपने चेहरे को पूरे तरीके से ढका हुआ था। खबर सामने थी कि यही वो Secret girlfriend है, क्योंकि जब मीडिया ने उनसे सवाल किया तो बिना कुछ जवाब दिए वो चुपचाप वहां से भाग गई। दोस्तों, इसी को लेकर बड़ी अपडेट सामने आई है। वालिव पुलिस मुंबई ने sheezan khan के साथ साथ उस गर्लफ्रेंड का भी फोन बरामद कर लिया है, जिसमें से sheezan khan के साथ 300 पन्नों की, जी हाँ दोस्तों, 300 पन्नों की व्हाट्सएप चैट बरामद की गई है। तो वहीं sheezan khan भी लगातार अपने स्टेटमेंट्स को बदल रहे हैं, जिससे एक बात तो साफ होती है कि falaq naaz ने जो बात कही थी वो पूरे तरीके से झूठ है। falaq naaz ने कहा था कि ब्रेकअप म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हुआ है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि sheezan khan के फ़ोन को जब चेक किया गया तो उसमें साफ नजर आया कि तुनिशा के कई सारे मैसेजेस थे जिन्हें इग्नोर कर रहा था sheezan khan और उसी दौरान वो किसी और लड़की से लगातार चैट कर रहा था। तो दोस्तों, साफ होता है कि फलक और शीज़ान दोनों की ही स्टेटमेंट झूठी साबित होती है। आप लोग क्या कहेंगे इसके ऊपर, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।